हेलो दोस्तों, Study Keeda एजुकेशन हम में आपका स्वागत है। मैं हूं गौरव सैनी और हम RRB NTPC PSYCHO की तैयारी कर रहे हैं। आज हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर नौ है एंड इसके अंदर आपको आठ मिनट के अंदर चालीस सवाल करने होते हैं। हर स्लाइड के ऊपर आपको मिलते हैं दस सवाल एंड कमेंट बॉक्स के अंदर आपको स्कोर करना होता है कि कितना भी, जितना भी आप स्कोर करते हैं वहाँ पे अपना टाइप करते हैं। कुछ डाउट होता है तो उसको हम अगली वीडियो में शॉर्टेस्ट रूट में तो शायद मैंने अब तक कोई डिस्कस नहीं करी, लेकिन आप डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एंड uh, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दिया करें हमारे टेलीग्राम चैनल पे, या फिर कमेंट बॉक्स के अंदर ही बच्चे आपकी प्रॉब्लम सोल्व कर देंगे। मुझे टाइम मिलेगा तो मैं भी सोल्व करूंगा, ठीक। नहीं तो अगली नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टार्टिंग में हम उसको डिस्कस कर ही लेते हैं। आइए फटाफट से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम प्रैक्टिस सेट नंबर आठ के अंदर दो चार जो भी क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करते हैं, देन इस सेट के ऊपर आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन था ये, इसके अंदर था क्वेश्चन नंबर हमारे पास वन। क्वेश्चन नंबर एक में तो दोस्तों कुछ नहीं था। टी से मुझे क्यू जाना है, टी से अगर मुझे क्यू जाना है तो मैं सिंपली ऊपर जाऊंगा, फाइव की साइड को टच करूंगा, नीचे आऊंगा एंड क्यू पे चला जाऊंगा, तो इट्स सिंपल, ठीक। देन उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पूछा था ई टू एल, ठीक है। ई टू एल जाने के लिए भी मैं सिंपली क्या करूंगा, यहाँ से ऐसा जाऊंगा, आठ को टच करूंगा, नीचे जाके मुड़ जाऊंगा, आंसर हो गया, ठीक। देन उसके बाद क्वेश्चन नंबर पूछा था आठ, डब्ल्यू टू क्यू। डब्ल्यू से क्यू पे अगर मुझे जाना है तो मैं सिंपली ऐसे जाऊंगा, पाँच को टच करूंगा एंड क्यू पे पहुंच जाऊंगा। शायद बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि छः क्यों नहीं होगा। देखो बच्चों, छः तो वैसे ही बहुत दूर पड़ रहा है। अगर सिंपली हम एक डायगोनल की अपनी रेंज में देखते हैं, डायगोनल कब ड्रॉ करना है, जब यानी साइड हो, साइड सेम हो, यानी रास्ता दो पास से जाएं, रास्ता सेम हो, टर्न सेम हो, तो हम डायगोनल का यूज़ कर लेते हैं सिंपली एक अंदाज़ा लगाने के लिए कि जो आंसर हमारा होना चाहिए, ठीक है। तो छः की तरफ मैं जाऊँगा तो मुझे रास्ता, अभी तो मैंने शायद काउंट नहीं किया है इसको, लेकिन वो दूर भी पड़ेगा, डायगोनल से भी दूर पड़ेगा। तो यहीं से जब हमें ठीक पड़ रहा है, मैं यहाँ से ऐसे जा सकता हूँ, या फिर मैं नीचे से जाके सिंपली ऐसे पाँच को लेके फिर नीचे चला जाऊँगा, तो कैसे भी जा सकते हैं, पाँच होगा इसका आंसर, ठीक। चलते हैं, आठवां क्वेश्चन भी हो गया। पंद्रह क्वेश्चन था, पंद्रहवा क्वेश्चन है S to A. S to A जाने के लिए कुछ प्रॉब्लम नहीं थी, नीचे हम जा नहीं सकते, यहाँ बैरियर है, यहाँ बैरियर है, यहाँ भी बैरियर है, तो सिंपली मैं ऊपर ही जाऊँगा एंड यहाँ से लेके वन को टच करते हुए सीधा पहुँच जाऊँगा, ठीक। तो हो गया हमारे पास फिफ्टीन बी। देन पूछा था ट्वेंटी वन क्वेश्चन, ट्वेंटी वन में हमारा क्या था, N to, N to K, N to K जाने के लिए तो बहुत ही सिंपल है बच्चों, यहाँ से गया, यहाँ से मुड़ा एंड गया, खत्म कहानी।
क्वेश्चन हमारे अजय देवगन साहब ने पूछा है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। J to D J to D जाने के लिए हम क्या करेंगे? देखो उन्होंने बोला कि सर दस ही आंसर होना चाहिए क्योंकि टर्न कम है। पहले साइड गिनते हैं, पहले तो साइड कितनी है देखो, one two three four five हो गई, सिक्स हो गई, सेवन हो गई, ठीक है, आठ हो गई, ठीक है। पच्चीस क्वेश्चन में जे से डी तक पहुंचने में दस वाले में पता है कितने साइड्स आ रही है हमारे पास? आठ, आठ साइड्स आ रही हैं, ठीक है। देन अगर मैं यहाँ से जाता हूँ पाँच वाले रास्ते से तो मैं सिंपली ऐसा गया one two three four five six, six path में पहुँच गया। सबसे पहले तो पाथ भी छोटा हो गया। देन वो बोल रहे हैं कि टर्न कम है, ठीक है, टर्न भी गिन लेते हैं। ऊपर अगर मैं जे से अगर टेन वो बोल रहे हैं ना तो ऊपर चलो, एक टर्न हो गया, ठीक है, दो टर्न हो गया, तीन टर्न हो गया, चार टर्न हो गया, पाँच, पाँच मोड़ आए इसके अंदर, ठीक। देन मैं जाता हूँ यहाँ से तो एक मोड़ आया, देन सिंपली यहाँ से जाऊँगा दो मोड़ आया, देन मैं सिंपली ऊपर जाके तीसरे मोड़ में ही दस से पहुँच सकता हूँ ना, यहाँ से तो जाऊँगा नहीं मैं क्योंकि एक और घर आ जाएगा, ठीक है, फिर से गलती हो गई। One two three and four, turn भी कम है दोस्त, ठीक है। चार टर्न के अंदर पहुंच गया मैं पांचवें वाले रास्ते से, रास्ता भी छोटा है, ठीक है। सबसे पहले तो रास्ता देखेंगे, रास्ता भी छोटा है, डायगोनल मार के देखता हूँ तो डायगोनल में भी ठीक है, ठीक है। तो कुल मिला के आंसर हमारा क्या हो जाएगा इस केस के अंदर, फाइव, फाइव ही आंसर है मिस्टर अजय देवगन साहब, ठीक है, पाँच ही आंसर होगा। चलते हैं अब आगे। तो ये तो हमने डिस्कस कर लिया, हाँ इसके अंदर सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। तो अब चलते हैं हम हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर नौ पे, ठीक है। तो टाइमर हमारा ठीक है, एक बार चेक कर लेता हूँ, हाँ टाइमर ठीक है। स्लाइड पे आते के साथ ही हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे, तो कॉपी पेन उठा लेना एंड फटाफट से नोट करना सबके आंसर क्या है, एंड कमेंट बॉक्स के अंदर सटासट <laughs> लिखना है कि कितना आपका स्कोर रहा है, ठीक है। द नेक्स्ट वीडियो के अंदर बच्चों डिस्कस करते हैं इसको, एंड ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहे, स्कोर बढ़ता रहेगा, स्कोर की टेंशन नहीं लीजिए। अब मैं बोल रहा हूँ सिंपली आप इनको प्रैक्टिस सेट करने के बाद किसी मॉक, किसी भी मॉक को करिए, classification के अंदर कोई भी क्वेश्चन आपके रुकेंगे नहीं। कॉन्फिडेंस आपको धीरे धीरे आ रहा होगा। आज पंद्रह दिन, आज हो गए पंद्रह तारीख हो गई, हमारे पास कितने दिन बचे हुए हैं, तीस तारीख को पेपर है, हमारे पास पंद्रह दिन बचे हुए हैं। एंड अभी भी काफ़ी बच्चों के कमेंट आते हैं कि सर कॉन्फिडेंस लेवल एकदम खतरनाक हो चुका है बच्चों का, ठीक है। आइए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
हाँ जी दोस्तों, तो समय सीमा हो चुकी है समाप्त। आंसर आप यहाँ से मैच कर लेना सभी के, एंड आंसर्स मैच करके कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट जरूर करना कि आपका स्कोर कितना रहा। ठीक है, मुझे लगता है कि 40 में से अब तो आपका स्कोर 35 प्लस चल ही रहा होगा। ठीक है, गलती कम से कम करें, ध्यान दें क्वेश्चनों पे। ठीक है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है साइको, साइको क्लियर बहुत ज़रूरी है आपको करना। अच्छा स्कोर करेंगे देन इसके कुछ मार्क्स भी ऐड होंगे उस पहले वाले के अंदर जुड़ के फिर बनेगी मेरे फाइनल मेरिट। ठीक है, तो गलती कम से कम करें, अगर गलती हो रही है तो उसको मैंने जैसा आपको बताया था ध्यान दें कि कहाँ आपकी गलती हो रही है, उसको इम्प्रोवाइज़ करने की कोशिश करें। ठीक है, एंड ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जो भी लेटेस्ट मैं टेस्ट डाल रहा हूँ उसके बारे में आपको अपडेट मिलते रहे। हमारे वीडियोस अभी नेक्स्ट वीक से और भी अच्छी अच्छी वीडियो आने वाली हैं कि स्टेशन मास्टर की वर्किंग क्या है, वर्किंग एंड मेडिकल कैसे होगा, पूरा प्रोसेस डिस्कस करेंगे। देन रेलवे में क्या-क्या ब्रांचेज होती हैं, कौन-कौन सी जॉब होती है, वो बारे, बारे में डिस्कस करेंगे। एंड बहुत सी चीज़ें हैं जो हम रेलवे से रिलेटेड धीरे-धीरे इस चैनल के ऊपर अपलोड करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बाय बाय। अपनी सेहत का ख्याल जरूर रखें क्योंकि एग्ज़ाम पास में ही है। हंसते रहें, दूसरों की हेल्प करते रहें एंड ज़्यादा लोड ना लें, टेंशन ज़्यादा ना लें, हड़बड़ी में नहीं तो गड़बड़ी हो जाएगी वहाँ एग्ज़ाम में। ठीक है, ठीक है, बाय बाय।